इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरνεट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते. किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी सबड़ेपा 10 टैबलेट टाइप 2 diabetes mellitus के इलाज के लिए अकेले या अन्य दवाओं के साथ combination में इस्तिमाल किया जाता है यह मधुमें हमें देखे जाने वाले उच्चरक्ट शरकरा के स्तर को नियंतरित करने में मदद करता है यह मधुमें की गंभीर जटिलताओं की संभावना को कम करता है और हृदे रोग को रोकने में भी मदद करता है सबडैपा 10 टैबलेट को दिन में किसी भी समय खाने के साथ या खाने के बिना लिया जा सकता है लेकिन आपको इसे रोजाना एक ही समय पर लेने का प्रयास करना चाहिए खुराक आपके डॉक्टर द्वारा तै की जाएगी अपने डॉक्टर से पूछे बिना इसे लेना बंद न करें यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके रक्ट शरकरा का स्तर बढ़ सकता है और आपको गुर्दे की क्षती और अंधापन जैसी गंभीर जटिलताओं के जो खिम में डाल सकता है यह दवा केवल एक उपचार कारेक्रम का हिस्सा है जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार स्वस्थाहार, नियमित व्यायाम और वजन कम करना शामिल होना चाहिए सब्दापा 10 टैबलेट के सबसे आम साइड एफेक्ट्स में योनिका फंगल संक्रमन, नसौ फिरिंजाइटिस यानि की गले और नाक के मार्ग की सूजन और मूत्र मार्ग में संक्रमन शामिल है इससे शरीर में बहुत अधिक पानी की कमी हो सकती है निर्जली करन को रोकने के लिए खूब सारे तरल पदार्थ पिएं अच्छी स्वच्छता बनाए रखने से जननांक शेत्र में फंगल संक्रमन के विकास को रोकने में मदद मिल सकती है इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित सक को सूचित करें कि क्या आपको किड्नी या लीव की कोई समस्या है या मूत्रपत का संक्रमन है या यदि आप पानी की गोलिया यानि की मूत्रवर्धे ले रही हैं गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए इसे लेते समय अत्यधिक शराब के सेवन से बचें क्यूंकि इससे कुछ दुश्प्रभाव विक्सित होने का खत्रा बढ़ सकता है इस दवा को लेते समय नियमित रूप से अपने रक्ट शरकरा के स्तर की निगरानी करें विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद